एक्सरसाइज 3.1, question 1, find the mean of the following, 20, 50, 20, 10 and 50 इसको हम mean केज़र find करेंगे, इसका solution ऐसा होगा, पहले हम mean लिखेंगे तो mean लिखने के बार क्या करेंगे, यह जो value है, आप सभी value को add करेंगे suppose 20 plus 50 plus 20 plus 10 plus 50, सभी को add करेंगे, add करने के बार क्या करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5 इसमें total 5 value है, so 5 से इसको divide करेंगे, इसका sum करने के बार जितना value आएगा suppose इसको अगर हम sum करेंगे तो value आएगा 150, so 150 कैसे आया, suppose 20 plus 50 equal to कितना होगा, 70, 70 plus 20 होगा, 20 होने के बाद value आएगा 90, 90 plus 10, so 100, 100 plus 50 equals to 150, so 150 is our total value, so 150 divided by 5, 5 से क्यों divide कहा, क्योंकि इसमें total 5 value है, suppose यह मानलो 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5, excessive count करना है, कितना value है, और वहीं number से divide करना है तो 150 को, 150 को अगर हम 5 से divide करेंगे, तो 5, 3,000, 15, so यह कितना होगा, 0 आएगा, 0 को 5 से 0 ताइम जाएगा, तो finally remainder 0 होगा, तो इसका अंसर आएगा, 30, यह होगा, इसका mean, mean equal to, इन सभी value को अपर साम करेंगे, 450 plus 650, plus 600, plus 500, plus 550, total कितना value है, 1, 2, 3, 4, 5 value, so 5 से divide करेंगे, इन सभी value को जब हम add करेंगे, suppose 450, 650, 600, 500, 550, सभी को add करने के बाद, total value निकल के आएगा, 2750, यह होगा, total value divided by 5, so 2750 को हम 5 से divide करेंगे, so 55, 25, इसमें क्या आएगा, substrate होने के बाद क्या आएगा, 2, so यह 5 निचे आएगा, 55, 25, 25, so यह होगा 0, यह जो 0 है, यह निचे आएगा, बनलोग यह 0 इधर आएगा, तो इन दोनों को सबस्टेक करने के बाद क्या आएगा, 0 आएगा, तो यह 0 जो है, 0 को हम divide करना पोड़ेगा, 5 से 0 टाइम्स देंगे तो 0 होगा, तो फाइनली इन दोनों को सबस्टेक करने की बाद 0 आएगा, अभी हमारा सबस्टेक्शन कम्प्लीट हो गया है, तो 550 होगा इसका mean value, सबस्टेक्शन 1, 1, 3 का question है, 15, 20, 80, 75, 5, and 80, सबस्टेक्शन इस सभी value को हम साम करेंगे, सबस्टेक्शन 15 प्लास 20 प्लास 80 प्लास 75 प्लास 5 प्लास 80, अभी total इसमें value कितना है, उसको count करेंगे, सबस्टेक्शन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 value है, तो 6 से divide करेंगे, तो mean का मतलब होगा, जितना value होगा, value से divide करेंगे, और यह जो value होगा, value को हम क्या करेंगे, साम करेंगे, यह जो value है, इन value को साम करने के बाद, इसका total value आएगा, 245 divided by 6 होगा, सो 245 को हम क्या करेंगे 6 से डिवाइड करेंगे 6 4 जा 24 तो अभी क्या आएगा 5 5 को तो डिवाइड नहीं होगा तो 0 टाइमस डिवाइड करना पड़ेगा इधर 0 होगा नेक्स ये 5 होगा नेक्स ये 5 निचे आगया तो पॉइंट देंगे तो 0 होगा तो अभी 50 को हम डिवाइड करेंगे 6 8 जा 48 तो 2 आएगा पॉइंट से 0 मिलेगा तो 63 जा कितना होगा 18 फिर से इधर 2 रहेगा तो एसे 3 थी होकर इंक्रेज होगे चला दाएगा तो हम क्या करेंगे पॉइंट के बाद 2 ही डिजिल लिखेंगे तो इसका अंसर होगा 40.83 यह लिखनेने से ही अंसर बजाएगा question 1.4 तो इसका solution किसा आगा इसे भी विलो को हम add करेंगे suppose 12 plus 5 plus 13 plus 2 plus 8 और इधर क्या करेंगे divided by कितना विलो है 1,2,3,4,5 विलो है so 5 से डिवाइड करेंगे धर क्या लिखेंगे mean लिखेंगे mean तो mean equal to so यह total number sum होगा divided by total number गा विलो होगा suppose 1,2,3,4,5 तो अभी यह दो विलो है इन सभी विलो को जब हम add करेंगे इसका total value एगा 40 divided by 5 so 40 को अगर हम 5 से डिवाइड करेंगे तो 5,8 जा 40 so answer आएगा 8 question 1,5 so इसको हम कैसे करेंगे पहले mean लिखेंगे mean लिखने के बाद यह दो value है value सभी value को add करेंगे 88 plus 56 plus 47 plus 67 plus 47 तो जब हम यह value को add करेंगे तो इसका एक total value आएगा पहले हम क्या करेंगे कितना total value है suppose 1,2,3,4,5 तो नीचे 5 लिखेंगे 5 से divide होगा total value को तो 88,56,47,67,48 इन सभी value को जब हम add करेंगे इसका total value आएगा 305 divided by 5 होगा 305 को जब 5 से divide करेंगे तो 5,6 जा 30 होगा वेगें क्या आएगा यह 5 नीचे आएगा तो 5 को 1 ताइम जब देंगे 5 into 1 equal to 5 so finally remainder 0 तो उसका answer आएगा 61 यह होगे असका answer mean equal to यह सभी value add होगा 74 प्लास 80 प्लास 74 प्लास 92 तो कितना value है total 1,2,3,4 value है so 4 से divide करेंगे जितना value होगा वही से divide करेंगा तो अभी इसको जब हम add करेंगे इसका total value निकल के आएगा 320 divided by 4 होगा so 4 से अगर हम इसको divide करेंगे तो 4 into 8 equal to 32, so 0 होगा so इसका answer आएगा 80 यह होगा इसका mean value, mean equal to value को add करेंगे 70 plus 82, 82 plus 70 plus 2 so इसको हम ऐसे भी add कर चेकते हैं 70 plus 82, तो इसको जब add करेंगे इधर 2 होगा, इधर 15 होगा next 70 add करेंगे, तो 2, 2, 2 यह होगा next जब हम 2 add करेंगे, जब 2, 2 को add करने के बाद कितना मिलवाएगा, 2, 2, 4 यह होगा इसका total value so यह total value है, मतलब इसका यह जब value है value को जब साम करेंगे आएगा कितना value, 2, 2, 4 लेकिन इसको divide करना पड़ाएगा कमसा नमबर से, इसमें जितना value होगा उसी नमबर से suppose 1, 2, 3, 4 है, so 4 से divide होगा तो नीचे 4 हैगा so 4 से इसको divide करना पड़ेगा so 2, 2, 4 को अगर हम 4 से divide करेंगे तो 4, 5, 0, 20 होगा next क्या आएगा, 2, 2 को तो divide नहीं होजकता so 4 को नीचे लाएगे तो 4, 6, 0, 24 तो remainder 0, यह होगे इसका answer 56 question 1, 8, solution इसका solution ऐसे होगा mean equal to value को add करेंगे 7 plus 6 plus 9 plus 5 plus 4 plus 10 plus 8 total कितना value है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 so 7 से divide होगा next 7 यह denominator जगर पर हैगा और इसको जब हम total करेंगे तो total value कितना आएगा 49 आएगा so 7 से यह जो 7 है 49 को divide करेंगे तो कितना ताइम जएगा 7 ताइम तो उसका answer होगा 7 question 1, 9 so इसका solution ऐसे होगा पहले हम क्या करेंगे इसको mean लिखेंगे mean equal to यह सभी value add होगा 48.0 plus 45.5 plus 25.5 plus 26 plus 32 plus 33.5 अभी total value कितना है इसको count करेंगे suppose 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 value है तो नीचे में 6 लिखेंगे तो next क्या करेंगे यह तो हमने भेलो लिखा है इसको हम साम करेंगे suppose 48 तो 45.5 होगा तो इसको जब साम करेंगे यह 45.0 है तो इसको हम लिखेंगे 5.85, 8 plus 5 equal to 13, 3 carry 1 so 44 equal to 8, 8 plus 1 equal to 9, 93 so 93 से यह भेलो हम एड करेंगे 25.5, so 5 plus 5 equal to 10, so 0 होगा तो 1 carry होगा, 3 plus 5 equal to 8, plus 1 equal to 9 9 plus 2 equal to 11, यह आगया next भेलो तो इसके साद हम 26 को एड करेंगे, so 26 को जब हम एड करेंगे 19.0 है इसके साद 26 को एड करेंगे, so 26.0 यह से लिख सकते है हम तो इसमें point आएगा, 0 इधर होगा तो 9 plus 5, 9 plus 6 equal to 15, 5 carry 1 so 1 plus 2 equal to 3, 3 plus 1 equal to 4, again you 1 इधर रहेगा तो अभी plus करेंगे 32 को, so 32 को जब हम plus करेंगे इसमें एक point लिखेंगे और एक 0 लिखेंगे, तो 0 होगा next point इधर आएगा, 5 plus 2 equal to 7 4 plus 3 equal to 7, and 1 इधर आएगा finally एड भेलो आएगा 33.5, so 33.5 इधर रहेगा तो इसको जब हम एड करेंगे, 0 plus 5 equal to 5, point तो 3 plus 7 equal to 10, 10 का 0 होगा, तो 1 क्या होगा, carry होगा 7 plus 3 equal to 10, 10 plus 1 equal to 11, 1 so carry 1 होगा, so 1 को 1 के साथ एड करेंगे, तो 2 होगा so इसका total value होगा, 210.5 divided by 6 हम 210.5 को 6 से डिवाइड करेंगे, so 210.5 तो इसको जब 6 से डिवाइड करेंगे, तो 6, 3,018 होगा तो next क्या आएगा, इसमें 3 आएगा, so ठीके साथ ये 0 इधर रहेगा, so 6, 5,030 होगा, 30 होने के बार क्या आएगा, ये point को हम point की पीछे में, जो digit है, उसको नीचे लाएंगे, नीचे लाने की पहले क्या होगा, ये point जो है, point को पर चला जाएगा, तो 5 को 6 से डिवाइड नहीं होगा, तो 0 टाइम देंगे, तो इधर 0 होगा, next के आएगा 5 होगा, तो ये point से अभी 0 मिलेगा, 50 होगा, तो 6 एज़ा, 48 होगा, finalist में, 1, 2 क्या रहेगा, 1 करी करने के बाद 2 रहेगा, तो ऐसे ही, increase होगा, 2 रहेगा, तो क्या करेंगे, decimal के बाद हम उनको 2 नमबर चाहिए, तो 2 digit चाहिए, तो इसलिए हम इधर ही रख देंगे, so finally, जब हम 6 से इसको डिवाइड करेंगे, तो इसका अंसर आएगा, 35.08, इह होगा असका अंसर,